हेलो बच्चों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel my classroom lecture में। अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल my classroom lecture को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, पसंद आने पर लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और नई वीडियो पाने के लिए नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर दें। इस वाले वीडियो हम लोग देखने जा रहे हैं क्लास टू के poem number two fire and ice, जो रॉबर्ट फ्रॉस्ट के द्वारा लिखी गई है। पहला पोएम हम लोग कर लिए हैं डस्ट ऑफ स्नो, वो भी पोएम रॉबर्ट फ्रॉस्ट के द्वारा लिखी गई है। तो इसमें हम लोग very very important objective question के बारे में चर्चा करेंगे जो तो आप लोग का एग्जाम का दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो वीडियो में शुरू से अंत तक बना रहें, एक बार दोस्तों में शेयर जरूर कर दें। Fire and ice, आग और बर्फ, very very important objective question class ten English. तो पहला क्वेश्चन है, who is the poet of the poem fire and ice? Fire and ice के कवि कौन है? Leslie Norris, Robert Frost, Craven Wells या रॉबिन क्लैन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, Robert Frost. Next question क्या है, what does the poet compare fire with? Hatred, desire, hot, both A and C. तो इसका हो जाएगा फायर को किससे कंपेयर कर रहा है पोएट, यानी डिजायर से, यानी बढ़ती हुई इच्छाएं, आकांक्षा या लालच से। तो option number B right answer हो जाएगा। What is the meaning of perish? Perish का मतलब क्या होता है, क्या मीनिंग होता है? खत्म हो जाना, यानी ऑप्शन नंबर ए ब्लूम है, ऑप्शन नंबर बी राइज है, ऑप्शन नंबर सी डाई है, ऑप्शन नंबर डी ग्लो है। तो हम लोग जान रहे हैं ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा डाई। पेरिस का मतलब क्या होता है ना, खत्म हो जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number four, where has he used personification? Fire में, आइस में, अर्थ में, बोथ ए एंड बी। तो पर्सोनिफिकेशन का मतलब होता है ह्यूमन क्वालिटी, यानी human quality fire and ice दोनों में है। फायर मतलब बढ़ती हुई इच्छाएं, आकांक्षाएं, लालच, और आइस के लिए क्या, बढ़ती हुई घृणा, नफरत, यानी दोनों से संसार खत्म हो जाएगा। तो बोथ ए एंड बी हो जाएगा आंसर में, यानी option number D right answer होगा। Question number five, name the periodic poetic device used to say that for destruction ice is also great. Metaphor, imagery, alliteration, oxymoron. तो इसमें हो जाएगा आप लोग का option number B, imagery. Next question, question number six, what does the word suffice means? Suffice means क्या हो जाएगा? Be harmful, be sufficient, be insufficient. तो इसका ऑप्शन हो जाएगा सफाइस मीन्स क्या होता है ना, पर्याप्त, यानी सफिशिएंट हो जाएगा, तो be sufficient.
What does ice symbolize in the poem Fire and Ice? Fire और आइस पोएम में आइस किसको सिंबलाइज करता है? डिजायर, हेटेड, लव, पेन। तो आइस को हम लोग सिंबलाइज करते हैं नफरत या बढ़ती हुई घृणाएं से, यानी हेटेड हो जाएगा। Option number B right answer हो जाएगा। What does ice symbolize? Ice किसको सिंबलाइज करता है? Love, hatred, violent, all of the above. तो इसमें हो जाएगा यानी बढ़ती हुई घृणा, हेट्रेड हो जाएगा। Option number B right answer हो जाएगा। What does violent desire refer to? Ice, option number A में फायर, ऑप्शन नंबर बी में ice, option number C both A and B, option number D none of the above. तो डिजायर यानी बढ़ती हुई इच्छाएं फायर को रिप्रेजेंट करता है, यानी option number A right answer हो जाएगा आप लोग का। According to the poet what will end one day? Poet के अनुसार एक दिन क्या खत्म हो जाएगा? द वर्ल्ड, ह्यूमन, आर्थ या फॉरेस्ट। तो कविता के अनुसार द वर्ल्ड एक दिन खत्म हो जाएगा, तो option number A right answer होगा। Question number 11, how many prediction does the poet make for the ending of the world? यानी कविता में पोएम ने कितनी संभावनाएं जाहिर की है वर्ल्ड को ख़त्म होने को लेकर। तो पोएम का नाम ही है Fire and ice, यानी दो बार संभावना व्यक्त किया है, एक बार फायर से एक बार आइस से। तो option number B right answer हो जाएगा, 2 हो जाएगा। Question number 12, the poem Fire and Ice discuss about. Poem fire और आइस किसके बारे में बताता है, डिस्कस करता है? तो option number A fire and ice end of the world, option number C animal, option number D rise of the world. तो ये हो जाएगा एंड ऑफ द वर्ल्ड, यानी पृथ्वी का खात्मा को लेकर, दुनिया का खात्मा को लेकर बताता है। Option number B right answer हो जाएगा। Question number 13, can hatred destroy the world? क्या बढ़ती हुई घृणा से दुनिया खत्म हो सकता है? एक नंबर ऑप्शन है नो, दो नंबर ऑप्शन है यस, तीन नंबर ऑप्शन है मे बी और डी नंबर ऑप्शन है मे not be. यानी चारों ऑप्शन इस तरह दिया हुआ है, तो इसका आंसर हो जाएगा यस हो जाएगा। बढ़ती हुई नफरत या घृणा से दुनिया खत्म हो सकता है, यानी यस हो जाएगा। Who do poet side with? Poet के अनुसार पोएट किस तरफ है? Those who believe the world will end in ice, those who believe this world will end in fire. क्या वर्ल्ड आइस से ख़त्म होगा? दूसरा फायर से। Those who believe this world end in both, none of the above. तो पोएट जो हैं तो ऑप्शन नंबर बी के साथ हैं, those who believe that the world will end in fire.
Question number five, but it, but if it had to perish twice, I think I know enough of hate to stay that for destruction ice is also great and would suffice. तो क्वेश्चन नंबर वन है, when does it here refers to, it किसके लिए यूज हुआ है, किसके लिए रिफर हुआ है ना, वर्ल्ड के लिए, पूरी दुनिया के लिए। तो option number D right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू है इसमें, here is the rhyming scheme used in the poet is. Poet ने राइमिंग स्कीम क्या यूज किया है, तो राइमिंग स्कीम किस तरह निकाला जाता है इसमें हम लोग सीख लेते हैं, है ना। तो ये जो पोएम का है इसका जो लास्ट वर्ड है इसको हम लोग चुनते हैं, जैसे ट्वाइस हो गया, हेट हो गया, आइस हो गया, ग्रेट हो गया और सफिशिएंट हो गया। राइमिंग इसमें हम लोग देखते हैं, राइमिंग वर्ड देखते हैं, जैसे ट्वाइस, ट्वाइस को हम लोग ए मान लिए, इसका मिलता जुलता वर्ड क्या है, आइस, ये भी ए हो, ये भी ए हो जाएगा, सफाइस ये भी ए हो जाएगा। हेट को हम लोग बी यदि बी मानते हैं तो ग्रेट, हेट ग्रेट एक ही जैसा वर्ड है, इसको भी हम लोग बी मानेंगे। तो राइमिंग स्कीम क्या हो जाएगा ना, A B A B A. तो किस ऑप्शन में है ए बी ए बी ए, तो ऑप्शन नंबर आप लोग का सी राइट आंसर हो जाएगा। तो जितना भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था आप लोग का Fire and ice से सभी करा दिया गया है। एक बार वीडियो को ध्यान से देखें, दोस्तों में एक बार शेयर जरूर कर दें। Thanks for watching.